नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी हर साइज के कटोरी वाले ब्लाउज की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो देखिए, आसान और सरल तरीके से आप Katori Blouse को बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको डबल लेना है कपड़ा। यहाँ पे हम कपड़े को डबल लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें डबल रखना है, ये डबल है और इसको आप डबल कटोरी भी बोल सकते हैं क्योंकि इसमें मैं डबल कटोरी लगाऊंगी। अब देखिए यहाँ पे हम अच्छे से अपने ब्लाउज को रखेंगे। अब सबसे पहले हमें चेस्ट का नाप लेना है। तो इसकी जो चेस्ट है वो 20 है, आगे का तो 40 चेस्ट है। शोल्डर है इसके 10 इंच, पीछे की लंबाई है 13 इंच। तो 20 इंच हमें एक निशान लगाना है, 3 इंच हमें सिलाई के लिए लेना है। कपड़े को हमें छोटा बड़ा करना है इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हमें पहले 1.5 इंच लेना है तुरपाई के लिए। पीछे का जो पल्लर है उसको हम इस तरीके से रखेंगे, देखिए ऐसे, तो ये बराबर आ रहा है। आगे का पल्लर है वो हमारा 2 इंच बड़ा होना चाहिए। पीछे की लंबाई हमारी 13 इंच है, तो यहाँ पे हमने 1.5 इंच अलग से लिया और 13 इंच पे एक निशान लगा लिया। तो आगे पीछे के दोनों पल्लर हमारे बराबर हो गए। अब हमें इसको ऐसे रखना है। अब हमें शोल्डर लेने हैं इसके 5 इंच, आरुमल लेंगे 6 इंच और यहाँ से गोलाई। गले की चौड़ाई हमें 2 इंच की लेनी है। गले की लंबाई हमें 7 इंच और यहाँ से गोलाई। ये पीछे का है, ये आगे का है। आगे का यहाँ पे हमें आरुमल कटिंग करना है आधा इंच। 13 इंच पे हम एक निशान लगाएंगे, 1 इंच यहाँ पे लेंगे।
तो सबसे पहले हमें तीरे का कटिंग करना है। नीचे की साइड आप देख रहे हैं ना कैसे गोलाई में कटिंग किया है तीरे का। अब हमारा जो भी फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। दस इंच है हमारा फिटिंग का कपड़ा। दस इंच को हम तीन भागों में बांटेंगे। साढ़े तीन इंच का तीरा बनाएंगे, साढ़े छः इंच का हम कटोरी बनाएंगे, दो इंच की कटोरी, एक इंच का तीरा। यानी कि हम कपड़े को तीन भागों में बांटेंगे। एक भाग का हम तीरा बनाएंगे, दो भाग का हम कटोरी बनाएंगे। इसको देखिए हमें एक अच्छा सा शेप देना है। ये तीरा हो गया नीचे का, ये बगली का तीरा है, ये कटोरी। इसको अलग रखेंगे। अब दूसरे कपड़े को लाएंगे। अब देखिए यहाँ पे हम एक कुन्ने की साइड रखेंगे इसको, कटोरी को। एक इंच हमें यहाँ पे लेना है, एक इंच यहाँ पे, डेढ़ इंच हम नीचे की साइड लेंगे। नीचे की साइड हमने गोलाई दी है, एक इंच यहाँ पे, एक इंच यहाँ पे। देखिए हमारी कटोरी अच्छे से निकल आई। अब हमें बाजू निकालनी है। यहाँ पे कपड़े की चौड़ाई है वो सत्रह इंच है। इसको ऐसे रखना है। डेढ़ इंच यहाँ पे लेंगे तुरपाई के लिए। अब यहाँ से हमें लंबाई नापनी है अपनी बाजू की, तो हमारी बाजू की लंबाई दस इंच है, तो साढ़े दस इंच पे हमने निशान लगाया। उसके बाद हम यहाँ पे कटिंग का निशान लगाएंगे तीन इंच पे, और इसको ऊपर की साइड लेके जाना है हमें इस तरीके से। आधा इंच यहाँ पे कटिंग कर लेंगे मोरी पे। अब देखिए यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको अलग करेंगे। बाजू हो गई, कपड़ा बचा हुआ है। ये जैसे मैंने आपको बोला डबल कटोरी बनाएंगे हम, तो यहाँ पे देखिए हमारी दो कटोरी है, दो कटोरी और निकालनी है हमें।
अब देखिए हमारी ये कटोरी हो गई। अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ।
अब देखिए हम यहाँ पे पहले डबल कटोरी की बात करें तो देखिए यहाँ पे कपड़ा है ना वो पतला है, तो हम यहाँ पे इस तरीके से डबल कटोरी बनाएंगे। तो कपड़े के ऊपर हमें बराबर करके रखना है कटोरी के ऊपर और फिर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए सिलाई हमने लगा ली है और दोनों साइड हमें इस तरीके से देखना है। जो हमारी हुक वाली पट्टी है ना, ये हमारी हुक वाली पट्टी है, तो इस तरीके से हमें देखना है। और फिर उसके बाद हम प्लेट डालेंगे। तो देखिए इस तरीके से रखेंगे हम डबल करके और फिर यहाँ पे लेंगे डेढ़ इंच और इसको हमें देखिए कम करते हुए ऐसे उतारना है। देखिए हमें कम करते हुए इस तरीके से उतारना है बिल्कुल शेप में। अब देखिए अब इसको देखेंगे किस तरीके की, अब देखिए यहाँ पे बराबर आई है ना, तो इसी तरीके से हम अपनी दूसरी साइड प्लेट डालेंगे। इसको ऐसे करना है। अब यहाँ पे हमने डेढ़ इंच लिया और इसको देखिए कम करते हुए ऐसे उतारना है। अब ये बगली के हमारे तीरे हैं, तो देखिए तीरे को हम इस तरीके से रखेंगे ऐसे, एक पल्लर को हटाएंगे और यहाँ पे देखिए हमें कटोरी को खींचना नहीं है, बस इसके ऊपर रखना है और सिलाई लगानी है। आधा आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। अब देखिए हमने सिलाई लगा ली है और यहाँ पे हमारा ये आधा इंच बाहर है, तो दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से कपड़े को छोड़ते हुए जो तीरा है ना उसको छोड़ते हुए जोड़ना है। तो यहाँ पे हम दूसरी साइड इसके बराबर निशान लगाएंगे कि कितना छूटा हुआ है। कटोरी को जब हम जोड़ते हैं ना तो थोड़ा कम ज़्यादा हो जाता है, तो उस पर हमें निशान लगाना है। देखिए जैसे हमारा तीरा है, तीरे को इस तरीके से रखेंगे। तो यहाँ पे हम ऐसे रखना है तीरे को। प्लेट को अंदर की साइड ही रखेंगे। देखिए अब यहाँ पे जो ज़्यादा कपड़ा है उसको काट देंगे। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से जोड़ेंगे तीरे को। अब देखिए हमने तीरे को भी जोड़ लिया है। अब हमने पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई है हमारी पट्टी की ढाई इंच। पट्टी को हमें डबल करके रखना है इस तरीके से। अब देखिए मैंने यहाँ पे पट्टी पे भी सिलाई लगा ली। अब हुक वाली पट्टी है ना, उसको लगाना है। तो यहाँ पे देखिए हमें तीरे का शेप भी देखना है कि इस तरीके से बराबर आना चाहिए। अब देखिए हमारी जो हुक वाली पट्टी है उसकी चौड़ाई है एक इंच, एक इंच की चौड़ाई है। तो इसको अंदर के साइड दबाएंगे। अब हमें एक किनारे पे सिलाई लगानी है, पट्टी अंदर की साइड अच्छे से दब जाए। और देखिए वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। अब देखिए यहाँ पे हमारी कटोरी बनके तैयार है और इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों तीरे मिलने चाहिए इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हमारा आगे का पल्लर तैयार है। अब हम इसमें पीछे का पल्लर जोड़ेंगे। मेन चीज है कटोरी में प्लेट डालना और उसको जोड़ना। पीछे के पल्लर में प्लेट डालनी है, फिर इसको जोड़ना है और फिर बाजू लगानी है, फिर फिटिंग की सिलाई लगानी है। अगर आप पे फिटिंग की सिलाई नहीं आती है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप फिटिंग की सिलाई देख लें। और जो भी नए लोग हैं जो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।